चांदनी और माया दोनों बहुत पक्की सहेलियाँ थीं। दोनों की उम्र अभी सिर्फ़ दस साल की थी और सबसे गजब बात यह थी कि दोनों की शक्लें एक जैसी थी। माया सीधी साधी लड़की थी, जबकि चांदनी थोड़ी सी चालाक थी। एक रोज चांदनी ने माया से कहा, माया, तू मेरा एक छोटा सा काम करेगी? चांदनी, हम दोनों ने आज तक एक दूसरे की बात नहीं टाली तो आज कैसे टाल दूँगी? बता क्या काम है? मेरा आइसक्रीम खाने का बहुत मन है। शाम को मेरे घर वाले मुझे खेलने के लिए निकलने ही नहीं देते। तो ऐसा करना, शाम को जब बाहर निकलना तो गुन्नू चाचा की दुकान से हम दोनों के लिए आइसक्रीम ले आना, फिर हम दोनों एक साथ बैठकर खाएँगे। बस, इतनी सी बात। तो टेंशन मत ले, शाम को मैं आइसक्रीम लेकर तेरे घर के बाहर मिलूँगी। इतनी बात बोलकर चांदनी अपने घर आ गई। थोड़ी देर बाद चांदनी अपने घर से निकली और सीधा आइसक्रीम वाले गुन्नू चाचा की दुकान पर चली गई। अरे गुन्नू चाचा, मेरे घर पर कुछ मेहमान आए हैं, मम्मी ने पाँच आइसक्रीम मंगवाई है।
हाँ हाँ चांदनी बेटा, ये रही तुम्हारी पाँच आइसक्रीम।
चाचा, इन पाँच आइसक्रीम के पैसे मैं आज शाम को दे दूँगी। शाम को मैं फिर से आइसक्रीम लेने आऊँगी तो इसके पैसे और जो आइसक्रीम लूँगी उसके पैसे सब एक साथ दे दूँगी। आप मुझे बस याद दिला देना। आप तो जानते हो कि मैं बहुत भुलक्कड़ हूँ।
हाँ हाँ चांदनी बेटा, ये तो मुझे अच्छी तरह से पता है कि तू बहुत भुलक्कड़ है। तू ये पाँच आइसक्रीम लेकर जा, इसके पैसे शाम को मैं तुझसे ले लूँगा।
चांदनी आइसक्रीम लेकर अपने घर आ गई। उसने अपने माँ बाप को आइसक्रीम खिलाई और बाकी की बच्ची आइसक्रीम वो खुद खा गई। वहीं दूसरी तरफ़ शाम ढलने को थी। माया अपने घर से निकली। चांदनी को आइसक्रीम खाने का बहुत मन था और बेचारी शाम को वो घर से निकल नहीं पाती। इससे पहले कि रात हो जाए, मैं जल्दी से आइसक्रीम लेकर चांदनी के घर पहुँच जाती हूँ। माया भागकर आइसक्रीम वाले चाचा की दुकान पर पहुँच गई, लेकिन दोनों जुड़वा थी, इसलिए चाचा ने सोचा कि चांदनी ही है। अरे चाचा, दो आइसक्रीम देना।
हाँ हाँ बेटा, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पता ही है कि तुझे दो आइसक्रीम चाहिए, ये ले।
चाचा ने दो आइसक्रीम माया को दे दी। माया ने दो आइसक्रीम के पैसे उन्हें दे दिए और वहाँ से जाने लगी। तभी अचानक चाचा ने माया को रोक लिया।
अरे बेटा, इसके पैसे तो तूने दे दिए, लेकिन सुबह जो तूने पाँच आइसक्रीम ली थी, उसके पैसे कौन देगा?
चाचा, मैं तो आज पहली बार दुकान पर आई हूँ आपकी। मैंने पाँच आइसक्रीम कब ली?
तू हमेशा भुलक्कड़ की भुलक्कड़ ही रहेगी। तूने ही कहा था कि मैं भुलक्कड़ हूँ, मैं भूल जाऊँगी इसलिए मुझे याद दिला देना, पर तुझे तो अभी भी याद ही नहीं आ रहा।
हो सकता है चांदनी सुबह आइसक्रीम लेने आई हो और चाचा मुझे चांदनी समझ रहे हैं। कोई बात नहीं, वो मेरी पक्की सहेली है, मैं उसके पैसे दे देती हूँ।
क्या सोचने लगी बेटा?
कुछ नहीं चाचा, मैं बस याद करने की कोशिश कर रही थी, अब मुझे याद आ गया। ये लीजिए पाँच आइसक्रीम के पैसे। माया आइसक्रीम लेकर चांदनी के घर पहुँच गई, लेकिन ये चांदनी का रोज का काम हो गया। माया सीधी साधी लड़की थी, इसलिए उसका फ़ायदा उठाकर चांदनी हमेशा उधार दिया करती थी और माया पैसे दे दिया करती थी। बचपन में ये सब तो चलता ही रहता है। खैर, एक रोज माया का ट्रांसफ़र गाँव से कहीं दूर किसी दूसरे शहर में हो गया।
चांदनी, मेरे पापा का ट्रांसफ़र दूसरे शहर में हो गया है, इसलिए मैं जा रही हूँ। तेरी बहुत याद आएगी। चांदनी ये सुनकर हैरान हो गई, लेकिन अब वो कर ही क्या सकती थी। खैर, माया अब चांदनी से हमेशा हमेशा के लिए अलग हो गई, क्योंकि माया दूसरे शहर में शिफ्ट हो चुकी थी अपने परिवार के साथ। समय बीता और दोनों जुड़वा सहेलियाँ जवान हो गई।
अरे माया बेटा, तू इतनी उदास क्यों है? हर एक लड़की को कभी ना कभी अपना mayka छोड़कर जाना ही पड़ता है। एक महीने बाद तेरी शादी है तो खुश रहा कर बेटा।
नहीं पापा, मैं किसी दूसरी वजह से उदास हूँ।
मैं तेरा बाप हूँ, मैं तेरे दिल की हर एक बात जानता हूँ। मुझे पता है कि तू अपनी बचपन की सबसे अच्छी सहेली को मिस कर रही है और अपनी शादी में उसे भी बुलाना चाहती है है ना?
ये सुनकर माया ने खुशी में अपने पिता को गले से लगा लिया।
पापा, आपने तो मेरे दिल की बात जान ली। मैं बस इसी वजह से परेशान थी।
तू परेशान मत हो, उस गांव से हमारा बहुत गहरा नाता है। अरे मैं वहीं पैदा हुआ था। उस गांव में मुझे भी बहुत सारे लोगों को तेरी शादी का कार्ड देना है और चांदनी के पापा भी तो मेरे बहुत अच्छे मित्र थे, उनके घर भी मुझे कार्ड देने जाना है। आ, कल तू भी मेरे साथ चलना और उस गांव में अपने पुराने दिन भी याद कर लेना। इसी बहाने मैं भी अपने पुराने दिन याद कर लूंगा उस गांव में।
अगले दिन माया अपने पिता के साथ कार में बैठकर अपने पुराने गांव में पहुंच गई। माया चांदनी को देखते ही पहचान गई क्योंकि अभी भी दोनों की शक्लें एक जैसी ही थी। दोनों एक दूसरे को गले लगाकर रोने लगी। माया, पंद्रह साल बीत गए, लेकिन उसमें से एक दिन भी ऐसा नहीं था जब मैंने तुझे याद नहीं किया। मैंने भी तुझे हर पल याद किया, पर मेरे पास तो तेरा नंबर था और ना ही मैं अकेले इस गांव में आ सकती थी। खैर, मेरी शादी तय हो गई है और कार्ड देने के बहाने से कम से कम हम दोनों आपस में मिले तो। माया की बात सुनकर चांदनी हैरान हो गई और खुश भी। क्या बात कर रही है माया, मेरी भी शादी तय हो गई है। अच्छा, कब है तेरी शादी? मेरी शादी पंद्रह दिसंबर को है। अरे चांदनी, ये तो बहुत अच्छी बात है, मेरी भी शादी पंद्रह दिसंबर को ही है। किस्मत का खेल देख माया, हम अपने बचपन से हर काम एक साथ करते थे और देख हम दोनों की शादी भी एक ही दिन हो रही है। इसका मतलब हम दोनों एक दूसरे की शादी में तो आ नहीं पाएंगे। तभी चांदनी और माया के पिता वहां पर आ गए।
बेटा, तुम दोनों एक दूसरे की शादी जरूर अटेंड कर पाओगी और शादी के बाद भी एक साथ ही रहोगी। अरे क्योंकि अभी अभी माया के पापा ने मुझे बताया कि जिस घर में तेरी शादी हो रही है उसी घर में माया की भी शादी हो रही है। उनके दोनों बेटों की शादी एक साथ हो रही है। बड़े बेटे मनोहर की शादी माया के साथ और छोटे बेटे की शादी तेरे साथ।
ये सुनकर दोनों की खुशी का ठिकाना न रहा। अंकल, क्या वो दोनों भाई भी जुड़वा हैं?
अरे नहीं नहीं बेटा, उनके पिता इस दुनिया में नहीं रहे तो उनकी माँ ने एक साथ ही दोनों बेटों की शादी तय कर दी। पर उनके भी परिवार को ये नहीं पता है कि तुम दोनों बचपन की सहेली हो।
तो इस तरह से दोनों की शादी एक ही मंडप के नीचे होने लगी।
अब दोनों कन्याओं को बुलाइए।
माया और चांदनी ने तय किया था कि दोनों ही शादी का जोड़ा एक जैसा ही पहनेंगी। इसीलिए कंफ्यूजन की वजह से चांदनी की जगह माया और माया की जगह चांदनी बैठ गई, जिससे दोनों के पति बदल गए। ये बात किसी को पता नहीं चली। चांदनी और माया ने घूंघट डाल रखा था, इसलिए वो भी इस बात से अनजान थी और दोनों की शादी हो गई। सुहागरात वाले दिन चांदनी घूंघट में बैठी थी। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि मेरी बचपन की जुड़वा सहेली माया की भी शादी इसी घर में हो गई। इतना सुनते ही मनोहर चांदनी से अलग हो गया और उससे बोला,
है? इसका मतलब तुम माया नहीं हो?
चांदनी ने घूंघट उठाकर देखा तो सामने मनोहर था ना कि समीर। चांदनी बेड से उठकर नीचे आ गई। अरे ये क्या हो गया? इसका मतलब मेरी शादी समीर से ना होकर आपके साथ हो गई।
इससे पहले कि कुछ अनर्थ हो जाए, जल्दी से समीर के कमरे में चलते हैं।
मनोहर और चांदनी भागकर समीर के कमरे के पास आकर उसका दरवाज़ा खटखटाने लगे। समीर ने दरवाज़ा खोला।
भैया, मैं आपके ही कमरे में आने वाला था। आपको पता है, बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई है। इसका मतलब तुझे भी पता चल गया कि हम दोनों एक्सचेंज हो चुके हैं।
हाँ भैया, पता नहीं इतनी बड़ी कंफ्यूजन आखिर कैसे हो गई। मेरी शादी चांदनी से होनी थी, लेकिन माया से हो गई, और आपकी शादी माया से होनी थी, लेकिन चांदनी से हो गई। अब इतनी बड़ी गलती का अंजाम आखिर कौन भुगतेगा?
समीर, तू ऐसा कर, आज रात तू मेरे कमरे में आकर सो जा। चांदनी और माया को एक कमरे में सोने दे। कल सुबह होते ही पंडित जी से मिलते हैं।
समीर और मनोहर एक कमरे में सो गए और दूसरी तरफ़ माया और चांदनी एक कमरे में सो गई। सुबह होते ही मनोहर ने दोनों परिवारों के साथ साथ पंडित जी को भी बुला लिया। मनोहर ने सारी बात अपने अपने परिवारों को और पंडित जी को बता दी।
मुझे लगता है गलती से माया चांदनी की जगह बैठ गई होगी और चांदनी माया की जगह। दोनों ने एक जैसा जोड़ा पहन रखा था और शक्लें भी दोनों की एक जैसी ही है। शायद इसी वजह से कंफ्यूजन हो गई होगी।
अरे पंडित जी, आप इतने एक्सपीरियंस आदमी हैं, आपसे भला इतनी बड़ी गलती कैसे हो गई? ये तो अच्छा हुआ कि बात हद से आगे नहीं बढ़ी और सुहाग रात वाले दिन ही इन दोनों को सच्चाई पता चल गई, वरना अनर्थ हो जाता हाँ। पंडित जी, क्या अब इसका कोई इलाज नहीं है?
बिल्कुल इलाज है। इसके लिए हमें कम से कम चार पाँच घंटे का एक हवन करना होगा, जिससे मंत्रों और कर्म कांड के ज़रिए दोनों की शादी टूट जाएगी और उसके बाद फिर से दोनों की शादी करानी पड़ेगी। पंडित जी, मैं नहीं चाहता कि पूरे समाज के सामने फिर से हमारी शादी हो और इतनी बड़ी हरकत पूरी दुनिया जाने। जो भी करना है इसी छत के नीचे चुपके से हम लोग कर लेंगे। हाँ हाँ मनोहर बेटा, पूरी दुनिया के सामने अब ये सब तमाशा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी सुबह का वक्त है, हवन हम अभी थोड़ी देर में शुरू कर देते हैं और शादी की प्रक्रिया हम लोग शाम को पूरी कर लेंगे।
उन लोगों ने तुरंत हवन प्रक्रिया शुरू कर दी और मंत्रों के ज़रिए दोनों की शादी तोड़ दी। उसके बाद शादी की पूरी प्रक्रिया वरमाला सहित उन लोगों ने एक बार फिर से की और इस बार सब कुछ ठीक हो गया। मनोहर की शादी माया के साथ हो गई और समीर की शादी चांदनी के साथ।
माया बिटिया, अब तो तू खुश है ना?
तू जिस वजह से शादी के पहले उदास हो रही थी, वो वजह अब हमेशा के लिए खत्म हो गई। अब तेरी बचपन की सहेली हमेशा तेरे साथ रहेगी हाँ।
इतनी गड़बड़ के बावजूद भी दोनों जुड़वा सहेलियाँ जो बचपन में बिछड़ गई थीं, पंद्रह साल बाद कुदरत ने उन्हें हमेशा के लिए मिला दिया और वो लोग खुशी खुशी रहने लगे। आशिका का आज जन्मदिन है। अरे नाचो ना भाभी, तुम गवार की गवार ही रहोगी। आशिका, मैं नाश्ता लेकर आती हूँ, तुम लोग डांस करो। आशिका अपने दोस्तों के साथ डांस करने में मस्त है, जबकि उसकी भाभी अंदर नाश्ता लेने चली जाती है। तब आशिका अपने दोस्तों के साथ एक प्लान बनाती है। आज माँ और भैया घर पर नहीं है, इस गवार भाभी को आज मज़ा चखाते हैं। माँ के सामने बहुत सती सावित्री बनने का नाटक किया करती है ना, आज समझ आएगा इसे आशिका से पंगा लेने का अंजाम। आशिका ढेर सारा केक ज़मीन पर गिरा देती है। थोड़ी देर बाद जैसे ही आशिका की भाभी सरोजनी नाश्ते का सामान लेकर अंदर एंटर करती है, वैसे ही वो फिसल कर गिर जाती है। सारा नाश्ता भी ज़मीन पर गिर जाता है। ये क्या किया भाभी? आँखों में मोतियाबिंद हो गया है क्या? आशिका, ये केक ज़मीन पर किसने डाला? इसी से फिसल कर गिरी हूँ मैं। नाश्ता भी गिरा दिया। अब मेरी दोस्त बिना कुछ खाए जाएँगी लगता है। नहीं नहीं, मेहमान भूखे नहीं जाने चाहिए। तो यहाँ ज्ञान क्यों झाड़ रही हो भाभी? जाओ जल्दी से नया नाश्ता बनाकर लाओ और उससे पहले ये सब साफ़ कर दो। सरोजनी सारी सफ़ाई करती है और सबको नाश्ता बनाकर खिलाती है। अगले दिन सुबह सुबह आशिका के प्रेमी देव का फ़ोन आता है। मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया है कि मेरे पास फ़ोन मत किया करो, रखो फ़ोन। इतना कहकर घमंडी आशिका फ़ोन रख देती है। बेचारा देव बहुत अच्छा और शरीफ लड़का होता है। आशिका किसी कंपनी में प्राइवेट नौकरी करती है जिसका उसे बहुत घमंड होता है। शाम होते ही आशिका घर आती है और देखती है कि उसकी भाभी टीवी देख रही है। भाभी, तुम्हारे पास दिन भर कोई काम धंधा तो रहता नहीं है। दिन भर टीवी देखा करती हो। बिजली का बिल आपके पिताजी देंगे? देखो आशिका, मुझे जो कहना है कह लो, मेरे पिताजी को कुछ मत कहना। इतने में वहाँ सरोजनी का पति मोहन भी काम पर से वापस लौट आता है और nanad भाभी की बातें सुन लेता है।
पिताजी को क्या मत कहना सरोजनी?
सरोजनी बात को घुमा देती है। अरे कुछ नहीं कुछ नहीं, वो क्या है ना, मैं अपनी nanad को बता रही थी कि बचपन में एक बार मैंने अपने पिताजी की जेब से पाँच रुपए चुरा लिए थे, तो इसने कहा कि ये बात पिताजी को बता देगी, तो मैं इसे यही मना कर रही थी कि पिताजी को कुछ मत कहना।
ओह, ये बात है। चलो, मज़े करो तुम दोनों। मैं कपड़े बदल कर आता हूँ।
इतना कहकर मोहन अपने कमरे में चला जाता है। अगले दिन ऑफ़िस में आशिका की किसी एम्प्लॉय के साथ बहस हो जाती है। तेरे बाप की कंपनी है क्या? चल निकल, मिस्टर बत्रा से तू नहीं मिल सकती। पर मैं तो इतने में आशिका उस लड़की को एक जोरदार तमाचा मारती है। इस बदतमीज लड़की को अंदर आने किसने दिया? मुझे आँखें दिखा रही है, मैं सबसे सीनियर हूँ यहाँ पर, समझी?
इतने में वहाँ पर कंपनी के मालिक मिस्टर बत्रा आ जाते हैं।
क्या तमाशा हो रहा है यहाँ?
सर, ये लड़की बदतमीजी कर रही है।
आशिका, मैं सब कुछ देख रहा था। तुम अपने अलावा किसी को कुछ नहीं समझती। ये लड़की पूनम है, मेरी बेटी पूनम।
आशिका चौंक जाती है, माफ़ी भी मांगती है, पर मिस्टर बत्रा उसे काम से निकाल देते हैं। रास्ते में अपनी स्कूटी से परेशान हालत में आशिका घर जा रही होती है, तभी उसे एक लग्जरी कार से निकलता हुआ एक लड़का दिखाई देता है। ये तो देव है। आशिका अपनी स्कूटी देव की कार के पास रोक देती है।
आशिका, तुम?
हाँ मैं।
अब तो मैंने तुम्हें फ़ोन करना भी बंद कर दिया है। अब क्या शिकायत है?
ये कार तुम्हारी है देव, तुम करते क्या हो?
क्यों? आज से पहले तो कभी नहीं पूछा।
अरे, मैंने सोचा कोई सड़क छाप फ़ोन करता रहता है।
सड़क छाप को प्यार करने का हक नहीं है क्या?
इतने में आशिका रोने का नाटक करने लगती है, अपने घर की परेशानियाँ बताती है। भैया तो शादी के बाद मुझसे बात ही नहीं करते। घर वाले सारा काम मुझसे ही करवाते हैं, सब मुझे बोझ समझते हैं। लड़की हूँ ना, इसी वजह से काम ढूँढने गई थी पर मिला ही नहीं। देव उसकी बातों को सच मान लेता है, जिससे उसका दिल पसीज जाता है और वो उसे अपनी ऑनलाइन कंपनी में कुछ वर्क दे देता है। पेमेंट कितनी होगी?
अब कितनी होनी चाहिए?
आ, कम से कम तीस हज़ार तो होनी चाहिए।
ठीक है, कल मैं तुम्हें मेल कर दूँगा। तुम एक फॉर्म फिलअप कर देना।
इतना कहकर देव अपनी कार में बैठता है और चला जाता है। अगले दिन आशिका के फ़ोन पर मेल आ जाता है। देव उसे एडवांस पेमेंट भेज देता है, वो भी अस्सी हज़ार रुपए। माँ, पिताजी, भैया, कल जहाँ मैं इंटरव्यू देने गई थी ना, वहाँ मेरी नौकरी पक्की हो गई है। अस्सी हज़ार एडवांस भी आ गया। ये देखिए, सब लोग बहुत खुश होते हैं।
बधाई हो आशी, पर काम क्या है?
भैया, सारा काम ऑनलाइन होता है, ऑफ़िस जाने का झंझट भी खत्म। उसका भाई ये जानकर बहुत खुश हो जाता है कि उसे अब बाहर नहीं जाना पड़ेगा। देव को आशिका की मदद करके खुशी तो मिल जाती है, पर अभी भी आशिका उससे बातें नहीं करती। अचानक आशिका का फ़ोन आता है।
हाँ आशिका, कैसी हो?
तुम मेरे बाप हो क्या? हाल चाल मत पूछो। ये बताओ कुछ काम वाम तो करने को मिलता नहीं। नौकरी पक्की है ना?
अरे बाबा, भरोसा रखो, नौकरी पक्की है। आज रात से कुछ टॉपिक दिए जाएँगे, जो कि तुम्हें सोशल मीडिया पर पोस्ट करने हैं।
ठीक है, भेज देना। इतना कहकर आशिका फ़ोन काट देती है। देव के पास उसके लिए कोई काम नहीं होता है। वो तो बस यूँ ही उसे हर महीने पैसे देने लगता है। कभी तो वो उसका प्यार समझेगी। बस इसी उम्मीद में उसने काम दिया। आशिका, तू अपने बॉस से कम से कम तमीज से बात किया कर। अरे, वो एक नंबर का बेवकूफ़ है। मुझ पर मरता है वो। मैं जो कहूँगी वो करेगा वो। चल क्लब चलते हैं। आशिका के पास अब पैसों की कमी तो है नहीं, इसलिए खूब अय्याशी करने लगती है। क्लब में लड़कों के साथ दारू पीती है, डांस करती है और जुए में पैसे लगाने लगती है। जब हार जाती तो उतनी ही रकम देव उसे अलग से दे देता है। एक दिन देव उसे क्लब में देख लेता है।
तुम यहाँ क्या कर रही हो?
हम्म, मैं कुछ भी करूँ, तुम्हें इससे क्या? मेरे बाप बनने की कोशिश मत करो।
देव उस वक्त कुछ नहीं बोलता है और वहाँ से चला जाता है। अब देव आशिका की फैमिली के बारे में पता करवाता है तो उसे पता चलता है कि उसकी फैमिली गरीब है। भाई मेहनत करता है पर बहन अपने घमंड में चूर रहती है। भैया, तुम जब देखो तब मुझ पर चिल्लाए करते हो। मैं बचपन से ये सब झेल रही हूँ, पर अब नहीं। आप बीस हज़ार कमाते हो और मैं अस्सी हज़ार। अपनी बहन के मुँह से ऐसे कठोर शब्द सुनकर मोहन की आँखें नम हो जाती हैं। वो बिना कुछ बोले अपने कमरे में चला जाता है।
आशिका, अपने बड़े भाई से ऐसे बात करते हैं?
कमाने क्या लग गई, इतना घमंड आ गया कि अपने भाई की भी इज़्ज़त करना भूल गई तू। आप दोनों तो कुछ ना ही बोलो तो ही अच्छा है। अब मैं किसी के दबाव में नहीं रहने वाली। खुद कमाती हूँ, खुद खाती हूँ। इतना कहकर आशिका अपने कमरे में चली जाती है। कुछ दिनों बाद देव आशिका के बारे में सब पता लगा लेता है कि वो कैसे घमंड में चूर है। घर वालों की भी इज़्ज़त नहीं करती। इसीलिए देव बिना किसी एडवांस नोटिस के उसे नौकरी से निकाल देता है। आशिका उसे फ़ोन पर फ़ोन करती रहती है, पर वो फ़ोन नहीं उठाता।
इसी तरह कभी मैं भी तुम्हें फ़ोन पे फ़ोन करता था, पर तुम नहीं उठाती थी।
अब आशिका को ना ही पुरानी कंपनी में काम मिलता है और ना ही देव अब उससे बात करता है। उसकी सहेलियाँ, उसके दोस्त, कोई उसका फ़ोन नहीं उठाता है। खुद को कहीं की महारानी समझने लगी थी। भगवान जो करते हैं, सही करते हैं। एक बार फिर से आशिका अपने परिवार पर निर्भर हो जाती है। टेंशन की वजह से उसे वायरल फीवर हो जाता है।
देखिए, तुरंत ओ पॉजिटिव ब्लड का इंतज़ाम करना पड़ेगा, वरना खतरा हो सकता है।
सरोजनी बिना कुछ सोचे समझे अपना ब्लड उसे दे देती है। अब आशिका ठीक होकर घर आ जाती है और सबसे माफ़ी मांगती है। जब तक मेरे पास पैसा था, तब तक सारे दोस्त मेरे आगे पीछे घूमते थे, पर जैसे ही नौकरी गई, सब चले गए। अब उसके माता पिता ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, इसलिए उसकी शादी तय कर देते हैं।
अभी ये बीमार है, नौकरी भी नहीं है, इसलिए प्यार से बात कर रही है ये। पैसा आते ही फिर से घमंड आ जाएगा।
आपने बिल्कुल सही कहा। उस लड़के ने जैसा कहा है, वैसा वैसा हमें करते जाना है, तभी आशिका सुधरेगी। आशिका के घर लड़के वाले रिश्ता लेकर आते हैं। लड़के को देखते ही आशिका बुरी तरह हैरान हो जाती है, क्योंकि वो लड़का कोई और नहीं बल्कि देव है। दोनों की शादी तय हो जाती है। तुमने मुझे नौकरी से क्यों निकाला?
अपनी ज़िंदगी में लाने के लिए।
आशिका अमीर घर की बहू बनकर बहुत खुश रहने लगती है, लेकिन अब यहाँ पर देव की बहन ऋतु उससे भी कई गुना ज़्यादा घमंडी होती है। उसके पास खुद की कारें भी होती हैं। दो दिन बाद देव बिज़नेस मीटिंग के लिए अमेरिका चला जाता है। घर में आशिका की सास, आशिका की ननद और उनकी सभी सहेलियाँ किटी पार्टी कर रही होती हैं। भाभी, बाहर आओ, किटी पार्टी एंजॉय करो, हमारे मेहमानों से मिलो। आशिका बाहर आती है, सबसे मिलती है। अरे नीतू, सुना है तेरे बेटे ने किसी गरीब लड़की से शादी कर ली। हाँ रानू, पर धीरे धीरे ये भी अमीर बन ही जाएगी।
यार रितु, तूने अपनी भाभी को गवारों वाले कपड़े क्यों पहना रखे हैं? ढंग के कपड़े पहना, किटी पार्टी के वीडियोस बनेंगे, तेरी भाभी भद्दी लगेंगी। मैं आप लोगों के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ। हाँ बहू, जा लेकर आ। थोड़ी देर बाद जैसे ही आशिका नाश्ता लेकर आती है, वैसे ही वो फिसल कर गिर जाती है, क्योंकि ज़मीन में बहुत सारा केक पड़ा हुआ होता है। ओ, माफ़ करना भाभी, अब तुम्हें ये सब साफ़ करना पड़ेगा। पहले बताना चाहिए था कि आपको कम दिखता है, चश्मा बनवा देते। <laughs> अब आशिका को वो सारी हरकतें याद आ जाती हैं, जो हरकतें वो अपनी भाभी के साथ किया करती थी। तभी वहाँ देव आ जाता है।
अब महसूस हुआ कि जब खुद पर बीतती है तो कैसा लगता है।
देव सारी बात आशिका को बताता है। ये सब देव की चाल होती है आशिका को सबक सिखाने के लिए, जिसमें देव का साथ आशिका के घर वाले देव की माँ और उसकी बहन ऋतु भी देते हैं। अब आशिका को सब समझ आ जाता है। एक बार फिर से दिल से वो अपनी भाभी से माफ़ी मांगती है। सब लोग खुशी खुशी रहने लगते हैं।